तो जैसे कि हम जानते हैं कि आपके बोर्ड एग्जाम्स बिल्कुल नियर आ चुके हैं, तो अब यहाँ पर मैं आपसे शेयर करूँगी कुछ ऐसी मिस्टेक्स जो आपको बिल्कुल अवॉइड करनी है ताकि आप बढ़िया से बढ़िया स्कोर कर सकें अपने बोर्ड एग्जामिनेशन में। ध्यान रखिएगा, अगर आप इनमें से कोई एक भी मिस्टेक कमिट कर रहे हैं तो आपका स्कोर बहुत डाउन हो सकता है। तो ध्यान से इस वीडियो को सुनिएगा एंड तक। तो चलिए students, without wasting any time start करते हैं mistakes to avoid for board exams. तो सबसे पहला स्टूडेंट्स, स्किप रिविजन्स। देखिए जनरली मैं ये देखती हूँ बच्चों ने चैप्टर्स को गो थ्रू कर लिया, नोट्स बना लिए, लर्निंग वर्क कर लिया, लेकिन वो एक ही बार बस उस चैप्टर को देखते हैं, उसके बाद रिवीजन को स्किप कर देते हैं, जबकि ऐसा नहीं करना है। मेक श्योर कि आप मल्टीपल रिविजन्स करें एक पर्टिकुलर चैप्टर की, कम से कम थ्री टू फोर टाइम्स एक पर्टिकुलर चैप्टर को आप रिवाइज कर लीजिए, जो भी उसके नोट्स हैं उसे गो थ्रू कर लीजिए। क्योंकि स्टूडेंट्स अगर आप सिर्फ चैप्टर को एक ही बार देख कर जाएंगे ना तो रिटेंशन पावर इतनी डेवलप नहीं होती, आपके माइंड में इतनी चीज़ें रिटेन नहीं हो पाती हैं। सो, ये बहुत ज़रूरी है कि थ्री टू फोर टाइम्स आप कम से कम एक चैप्टर को देखें, जिससे कि वो चैप्टर आपके माइंड में बहुत अच्छे से बैठ जाए। जनरली आपने देखा होगा कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं हमने लर्निंग वर्क तो बहुत अच्छे से किया था, लेकिन जब हम एग्जाम में बैठे तो हमारे माइंड में तो मैम कुछ आया ही नहीं, राइट right? हमारे माइंड में तो कुछ भी ढंग से लिखने के लिए नहीं आया। तो वो चीज़ क्यों होती है? वो इसलिए होती है क्योंकि हमने रिवीजन पार्ट पे ढंग से फोकस नहीं किया है। तो make sure three to four times आप हर एक चैप्टर की रिवीजन ज़रूर करें। Next student, skip previous year question paper. देखिए मैंने बहुत से स्टूडेंट्स को देखा है, जस्ट चैप्टर्स किया, लर्निंग वर्क किया, बैक एक्सरसाइज क्वेश्चंस किए चैप्टर के, एंड that's it. देखिए आपको ऐसा नहीं करना है। लास्ट में अगर आप चाहते हैं कि आप 90 प्लस स्कोर करें हर एक सब्जेक्ट में, तो ये बहुत इसेंशियल रिक्वायरमेंट है। या अगर आप चाहते हैं कि हम अच्छा स्कोर लेकर आएं किसी भी सब्जेक्ट में, तो ये बहुत ज़रूरी है जो आपको करना है, that is previous year question papers. Students कम से कम लास्ट फाइव ईयर्स के लास्ट फाइव ईयर्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ज़रूर करें बोर्ड के, और ये आपको मिल जाएंगे सीबीएसई की वेबसाइट पर। सीबीएसई की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी प्रिपरेशन ज़रूर करें, ठीक है। डोंट स्किप दिस पार्ट, क्योंकि स्टूडेंट्स मैं आपको यहाँ पर बता दूं जो सीबीएसई के बोर्ड एग्जाम्स होते हैं वो होते हैं रिपीटिव होता है उनमें। क्योंकि स्टूडेंट्स यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो सीबीएसई के एग्जाम्स होते हैं ना उनमें क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा रिपीटिव इन नेचर होते हैं। तो अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स कर लेते हैं तो that means आपने सेवेंटी परसेंट प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर ली। So make sure last five years के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स आप जरूर करें। स्किप सैंपल पेपर्स। अब सैंपल पेपर्स हमें क्यों करने चाहिए? सैंपल पेपर्स ना करना हमारी मिस्टेक क्यों मानी जाएगी? देखिए स्टूडेंट, सैंपल पेपर्स में आपको ये पता लग जाता है कि अगर इस बार अगर कोई न्यू क्वेश्चंस देने वाला है सीबीएसई तो वो कौन से होंगे, राइट right? इस बार हॉट क्वेश्चंस कौन से रहने वाले हैं, तो ये हमें पता लगता है सैंपल पेपर से, ठीक है। तो सैंपल पेपर्स को भी बिल्कुल स्किप नहीं करना है, कम से कम लास्ट थ्री इयर्स के सैंपल पेपर्स जरूर करें।
ठीक है। Next, least importance to high weightage chapters. कई बार मैं स्टूडेंट्स को देखती हूँ कि हर एक चैप्टर को इक्वली इंपॉर्टेंस देते हैं, ऐसा नहीं करना है। जो हाई वेटेज वाले चैप्टर्स हैं उनमें ज़्यादा टाइम डिवोट करना है, ज़्यादा एफर्ट्स डिवोट करने हैं then on the low weightage chapters. कई बार मैं देखती हूँ किसी चैप्टर की मान लीजिए वेटेज है टू और थ्री मार्क्स, उसमें आपने पूरा दिन लगा दिया उसकी रिविजन करने में, तो ऐसा नहीं करना है स्टूडेंट्स। मेक श्योर कि आप अपना टाइम और अपने एफर्ट्स लास्ट मोमेंट पे उन चैप्टर्स पे ज़्यादा स्पेंड करें जिन चैप्टर्स की हाईएस्ट वेटेज है। सो आई होप ये मिस्टेक्स आप नहीं करेंगे और आपको समझ में आ गया होगा कि ये मिस्टेक करना हो सकता है बिल्कुल आप लोगों पे भारी, बिल्कुल आपके बोर्ड एग्जाम्स के स्कोर को ये डाउन कर सकता है। सो आई होप स्टूडेंट्स आप ये मिस्टेक बिल्कुल कमिट नहीं करेंगे। अब यहाँ पर आपके लिए एक बढ़िया सी अनाउंसमेंट मैं यहाँ पर करना चाहूँगी। देखिए स्टूडेंट्स, हमारे जो क्लास ट्वेल्थ के कोर्सेज हैं, क्लास ट्वेल्थ के courses for economics, business studies, accounts and English, ये बिल्कुल आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं free of cost. Yes, free of cost. बिल्कुल आपको वन रुपी भी नहीं देना है हमें इन कोर्स में एनरोलमेंट कराने के लिए। इन कोर्सेज में आपको मिलेंगे वीडियो लेक्चर्स जिनमें आपको सारे के सारे चैप्टर्स समझाए जाएंगे, including every topic of the chapter, ठीक है। सो डिटेल्ड वीडियो लेक्चर्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे फॉर ऑल द फोर सब्जेक्ट्स, और इसके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है एनरोलमेंट। आपको एनरोलमेंट कराने के लिए जो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में उस पे जाना है और एनरोलमेंट आपका हो जाएगा। सो आई होप स्टूडेंट्स ये जो वीडियो है ये आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहेगी। If you feel the same then please like the video and subscribe the channel if you are new to our channel. So यहाँ पर इजाज़त चाहती हूँ सेशन को एंड करने की। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में with another useful content. Till then bye bye, take care, जय श्री श्याम।